अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली इंशाल्लाह आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। हम लोग बाहर जा रहे हैं, महविश के घर जा रहे हैं और हम जा रहे हैं AYESHA की वजह से, because आज AYESHA की बर्थडे है। आज सेवन, आज जुलाई है, ग्यारह जुलाई, तो मतलब उनकी है सेवन इलेवन। हमारे यहाँ सेवन इलेवन के स्टोर्स हैं काफ़ी सारे और उनके बर्थडे भी सेवन इलेवन है, तो हम लोगों को इसलिए वैसे भी याद रहती है, लेकिन फिर भी तो हम लोग जा रहे हैं महविश के घर। एक्चुअली AYESHA को पूल में मैं जा रही हूँ, महक जा रही है, गज़ल जा रही हैं, तो ये महक भी।
सो गाइस, आप लोग देख सकते हैं कि महक भी आ गई थी, पल्ली भी आ गई थी। महक अपना आउटफिट दिखा रही थी। एक्चुअली समर है तो बहुत खूबसूरत कलर लग रहे थे, बहुत प्यारी लग रही थी महक, और इनका आउटफिट भी बहुत अच्छा लग रहा था, क्योंकि मुझे भी समर में इस तरह से ही कलरफुल सारा कुछ अच्छा लगता है। आप लोग देख सकते हैं कि सारे इन्होंने समर के कलर पहने हैं। पल्ली का भी आउटफिट बहुत अच्छा लग रहा था, शीज़ा का भी, क्योंकि समर में इस तरह के कलर पहनो तो बहुत अच्छा लगता है। इधर मैं अपना आउटफिट दिखा रही थी आप लोगों को, और मैंने ब्लू कलर का टॉप पहना था और वाइट जीन्स पहनी थी। तो आप लोग मेरा आउटफिट भी देख सकते हैं, आप लोग कमेंट्स में बताइएगा कैसा लगा। तो बस हम लोग, मैं कह रही थी टर्न अराउंड करके दिखाओ, तो मैं भी वही करके दिखा रही थी बच्चों की तरह आप लोगों को, ताकि आप लोग अच्छी तरीके से मेरा आउटफिट देख लीजिए। तो बहुत अच्छा था, इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी हुई हुई थी। मेरा टॉप जो था वो बहुत अच्छा था, बहुत मतलब यानी कि कंफर्टेबल था, और फैब्रिक इसका बहुत अच्छा था, और इसके ऊपर जो एम्ब्रॉयडरी हुई हुई थी वो बहुत खूबसूरत लग रही थी, यानी कि इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा था। ये पल्ली और शीज़ा बैठ गई थी, और उस दिन वेदर बहुत अच्छा था एक्चुअली, मतलब बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छा था। गर्मी भी बहुत ज़्यादा नहीं थी और ठंड भी नहीं थी, मतलब बहुत ही अच्छा वेदर था कि सही से मतलब इस वेदर में बंदा इंजॉय कर सकता है। पल्ली शीज़ा में हम लोग गाड़ी के अंदर पीछे बैठे थे, महक आगे बैठी थी, क्योंकि हम लोगों को अभी गज़ल को भी पिकअप करना था, जैसा कि मैंने ऑलरेडी बताया कि गज़ल भी जा रही थी। तो एक्चुअली हम जा ही AYESHA की बर्थडे के लिए रहे थे और हम सिर्फ AYESHA की वजह से ही जा रहे थे, क्योंकि ऑलरेडी थोड़े दिन पहले ही मैं होकर आई थी। आप लोगों ने देखा होगा अगर मेरा व्लॉग, तो मैं महविश के घर गई थी, पल्ली शीज़ा खूब पूल में नहाई थी, तो उस दिन AYESHA नहीं आई थी, तो आज AYESHA को आना था और उनकी बर्थडे थी, तो उनका तो मतलब ये फरमाइश उनकी रद्द नहीं कर सकते थे हम लोग। ये महक दिखा रही थी, महक का मेकअप आप लोग देख सकते हैं, बहुत प्यारा हुआ था, महक बहुत प्यारी लग रही थी माशाल्लाह। तो बाकी महक की आपको दिखा रही थी, महक के हाथ में फ़ोन था तो आपको बाहर का व्यू दिखा, बाहर बहुत खूबसूरत वेदर था, तो बहुत अच्छा लग रहा था। अभी हम लोग जाने लगे थे, एक्चुअली हम लोग जा रहे थे जाइन जा रहे थे, जाइन एक स्टोर का नाम है, तो हम लोगों को वहाँ पर जाकर और केक का ऑर्डर दिया दिया हुआ था, तो केक पिकअप करना था। तो क्योंकि जैसे कि बताया कि AYESHA की बर्थडे है, तो यहाँ पर हम पहुँच गए थे और यहाँ से मैं केक लेकर आ गई थी। तो ये मैं मेरे पास रखवा रही थी सामान, मतलब यानी कि केक था और इसके साथ इन्होंने बलून वगैरह भी लिए थे काफ़ी सारे। हमने यहाँ पर AYESHA को भी पिकअप कर लिया था। ये आप देख सकते हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह फ्रेंड्स, माशाल्लाह ज़रूर बोलिएगा। ये एंजल है, छोटी सी एंजल है हमारे घर की, ये बहुत खूबसूरत प्यारी सी नाजुक सी प्रिंसेस है माशाल्लाह माशाल्लाह। ये गज़ल बैठी हैं उमर को गोद में लेकर, उमर भी माशाल्लाह भी बड़े दिख रहे हैं। अगस्त में उमर की बर्थडे भी आने वाली है, इंशाल्लाह वो भी आपको ज़रूर दिखाऊंगी।
एक्चुअली अभी सेलिब्रेट साथ में एक दफ़ा ही करेंगे। और ये आपको मैं इधर दिखा रही थी, डक्स हैं बहुत सारी, ये रोड क्रॉस कर रही थी, इन्होंने रोड ब्लॉक किया हुआ था, पीछे हमारे काफ़ी सारी लंबी लाइन लगी हुई थी। और मतलब क्योंकि डक्स सारी रोड क्रॉस कर रही थी तो हम लोग जा नहीं सकते थे आगे, और बहुत अच्छा लग रहा था देखकर। तो आप लोग देख सकते हैं कि बस हम लोग निकल चुके थे यहाँ से भी, हम लोग पहुँचने वाले थे महविश के घर पर और ये सब लोग गाड़ी में बैठे हुए इंजॉय कर रहे थे। हम लोग पहुँच गए थे ऑलरेडी। तो क्योंकि सामान काफ़ी सारा था, जैसे बता रही आपको मैंने बताया था कि बलून भी बाई किए हैं महक ने, तो आपने देखा कि कितने सारे बलून निकले थे गाड़ी में, ट्रंक में रखे हुए थे और उनको काफ़ी संभाल के लेके जाना था कि कहीं हाथ से छूट नहीं जाए। इधर मैं अपने आप को दिखा रही थी, आपको अपना मेकअप दिखा रही थी कि मतलब यानी कि मैंने मेकअप अपनी मैचिंग का किया था कपड़ों की, तो अच्छा लग रहा था। ये मेरे के हाथ में बलून है, आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि आज AYESHA की बर्थडे है तो आज AYESHA का दिन था, तो उनकी पसंद के सारे बलून थे और बहुत अच्छा लग रहा था। हम लोग महविश के घर में अंदर एंटर होने लगे थे, तो महविश भी पहले से इंतज़ार कर रही थी। ये आप लोग देख सकते हैं, जैसे हम लोग एंटर हुए तो महविश ने मतलब यानी कि बहुत अच्छे से welcome करा था और AYESHA को बहुत अच्छे से बर्थडे सेलिब्रेट मतलब विश किया था बर्थडे। तो आप लोग देख सकते हैं महविश ने भी अपने घर में काफ़ी सारे बलून रखे हुए थे और ये सब बच्चे खुश हो गए थे, आपस में एक दूसरे से बहुत अच्छी तरीके से मिल रहे थे। तो आप लोग देख सकते हैं कि सब लोग मतलब यानी कि बहुत खुश हो रहे थे AYESHA की बर्थडे। एक्चुअली हम लोगों ने इतना उसे सेलिब्रेट नहीं की थी जितना यानी कि AYESHA के बलून वगैरह देख के लग रहा है।
इधर बच्चों से वेट नहीं हो रहा था, बच्चे इंसिस्ट कर रहे थे कि केक काटें, तो हमने कहा चलो पहले केक काट लेते हैं, बाकी बाद बाद में करते हैं।
मोहम्मद को तो करो, मोहम्मद को तो करो।
Yeah. Okay,
Happy birthday to you चाचा। कौन करेगा birthday
to you. Happy birthday to you. Cha cha cha. Go go.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday dear AYESHA.
ये लो। बिस्मिल्लाह। हाय AYESHA. ये लो, ये लो, शीला, ये लो।
सो फ्रेंड्स, आप लोगों ने देखा कि मतलब हम घर में एंटर हुए थे और बच्चों को बस सिर्फ केक काटना था। मतलब यानी कि हमारे यहाँ जब अगर किसी की बर्थडे आती है, बर्थडे का इंतज़ार होता है तो वो सिर्फ स्पेशली केक की वजह से होता है। और केक देखकर मतलब यानी कि बच्चे तो बिल्कुल वेट कर ही नहीं सकते। और केक आइसक्रीम केक था, बहुत टेस्टी केक था, मतलब बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत मज़ा आ रहा था। आप देख रहे हैं कि मतलब सब लोगों ने अपना अपना केक लेके एंजॉय करना शुरू कर दिया। एक्चुअली सबको बाहर जाना था, हम लोग सोच रहे थे कि पहले खाना खाएंगे, लेकिन बच्चों से वेट ही नहीं हुआ। तो हमने कहा चलो पहले केक काट के बच्चों को केक दे देते हैं ताकि बच्चे आराम से बैठ के केक खा लें, इसके बाद नेक्स्ट कोई काम करेंगे, क्योंकि बच्चे वेट नहीं कर रहे थे। और एक थी भी AYESHA की बर्थडे, तो मतलब यानी कि फिर हम उनको नाराज़ भी नहीं कर सकते थे, इसलिए हमने सबसे पहले केक काट लिया। एक्चुअली मुझे भी केक, ये मूसा है, मूसा और ये शिज़ा से लड़ रहे थे, तो माशाल्लाह माशाल्लाह मूसा मोहम्मद बच्चे सारे बहुत प्यारे हैं। फ्रेंड्स जब आप लोग बच्चों को देखा करें तो माशाल्लाह ज़रूर क्या करें कि बस अल्लाह नज़र से बचाए, क्योंकि ये छोटी छोटी खुशियाँ हैं, मासूम से बच्चे हैं और कुछ नहीं तो अच्छा लगता है इनको देखकर, और इन्हीं की खुशियों के लिए बंदा सब कुछ करता है। तो बस अभी हम लोग यहाँ पर बैठ के केक वगैरह खा चुके थे। अब हम खाना खाने के लिए सोच रहे थे, हमने खाना खाया। एक्चुअली मैं उसका क्लिप भी नहीं बना सकी क्योंकि बच्चे बहुत शोर कर रहे थे। आप लोग देख रहे हैं कि बच्चे मतलब थोड़ी सी देर भी टिक के नहीं बैठ रहे थे। तो बस इनको क्योंकि अभी पूल में भी जाना था तो हम लोग वेट कर रहे थे कि पूल के अंदर मैं भी पानी डाल दें ताकि बच्चों को पूल में छोड़ दें, ताकि बच्चे अच्छे से नहा लें पूल के अंदर। ये आप लोग देख सकते हैं कि ये महविश पानी डाल रही है पूल के अंदर। एक्चुअली महक डाल रही है पानी पूल के अंदर और महविश दोनों मिलकर डाल रही थी। और मैं ये बाहर आ गई थी बच्चों को लेकर, सबको बच्चे आके पूल में बैठ गए थे। जिस पर्पज़ के लिए AYESHA यहाँ पर आई थी आखिर वो हो ही गया, यानी कि AYESHA पूल में बैठ गई थी। आप देख रहे हैं कि किस तरह से इंजॉय कर रही हैं और सबसे आखिर में निकली थी, यानी कि सबसे पहले जाकर बैठ गई थी पूल के अंदर और सबसे आखिर में निकली थी। सब बच्चे बहुत इंजॉय कर रहे थे, बहुत अच्छा लग रहा था। मतलब है तो पूल छोटा सा, लेकिन बच्चों के खेलने के लिए इनफ है और काफ़ी है। मतलब मोहम्मद एक डर गए थे, मोहम्मद को वापस जाना था, उनको पानी में नहीं बैठना था क्योंकि ऐसी ऑन हुआ था। तो जैसे ही ऐसी ऑन हुआ मोहम्मद उसके बाद से डर गए थे। तो आप लोग बताइए फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरा ये व्लॉग कैसा लग रहा है? अगर अच्छा लग रहा है तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। हमारी AYESHA को बर्थडे विश ज़रूर कर दीजिएगा तो मुझे बहुत खुशी होगी। इधर मैं अपना आपको दिखा रही थी बाहर, आपको व्यू दिखा रही थी बाहर का साथ में, क्योंकि बाहर जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ कि बाहर का व्यू बहुत खूबसूरत है और अच्छा लगता है। ग्रीनरी देखकर आंखों को बहुत खूबसूरत लगता है, मतलब बंदा वैसे ही फ्रेश हो जाता है इतनी ग्रीनरी देखकर, और मतलब अच्छा लगता है बहुत ज़्यादा। काफ़ी खुला खुला एरिया है महविश के घर के बाहर का। ये महविश का जो बैकयार्ड है, मतलब बालकनी वाला एरिया, तो वो है। और इसके सामने भी घर बने हुए हैं जो देखकर आंखों को बहुत खूबसूरत लगते हैं। मतलब थोड़ा सा हिल के ऊपर आ जाता है महविश का घर, तो इसी रीज़न से और ज़्यादा अच्छा लगता है। बहुत मतलब यानी कि आप बालकनी से निकलेंगे तो सारा आपको ग्रीनरी ग्रास के ऊपर वॉक करने को मिलेगा। ये चीज़ मुझे बहुत पसंद है, तो मैं साथ में वॉक कर रही थी, आप लोगों को दिखा रही थी। मैं ये वॉक करके वापस आई थी और बस इधर मैं आपको दिखा रही थी कि स्टिल बच्चे पानी में नहा रहे हैं। बच्चों का पानी से निकलने का बिल्कुल भी मूड नहीं बन रहा और बच्चे निकलना भी नहीं चाहते। तो इधर मैं खड़ी हो गई थी, तो महक ने फ़ोन ले लिया था। महक ने कहा था मैं वीडियो बनाती हूँ, तो वो बना रही थी, बच्चों को दिखा रही थी साथ के अंदर। बच्चे कंटिन्यू खेल रहे थे, मैं भी खड़े होकर बच्चों को देख रही थी, इंजॉय कर रही थी। एक्चुअली दिल तो मेरा भी यही चाह रहा था कि मैं भी पानी में बैठ जाती हूँ, लेकिन इतना बड़ा <laughs> पूल है नहीं कि पानी के अंदर बैठ जाएं, और हमारा पूल ऐसा है नहीं कि उसके अंदर भी हम जा सकते हैं वायरस की वजह से। एक्चुअली पूल ऑलरेडी ओपन हो चुका है, लेकिन हम लोग जा नहीं रहे हैं पूल में।
क्योंकि पता नहीं कोई आएगा, कहाँ से आएगा, कौन कैसा होगा। हालांकि काफ़ी मतलब इन लोगों ने अच्छा कर रखा है कि मतलब हम पहले अगर पूल में हमको जाना है तो पहले हम जाके पूल के पास शावर करें, फिर हम पानी में जा सकते हैं पूल में। लेकिन इससे बेहतर है बंदा जाए नहीं, घर में ही रहे तो सुकून से इस तरह के घर में पूल लगा लें और उसी के अंदर ही चले जाएं। ये महविश थी, बच्चों को एक एक करके अंदर लेना शुरू कर दिया था। महविश ने बच्चों को अंदर ले जा ले जाके शावर कराती जा रही थी, वन बाय वन निकाल रही थी बच्चों को एक एक करके ताकि रश नहीं हो जाए। AYESHA स्टिल पानी में जंप कर रही थी। AYESHA का तो और मूसा का बिल्कुल भी मूड नहीं था पानी से निकलने का। और बाकी मूसा, AYESHA और शीज़ाद, ये तीन बच्चे ऐसे हैं कि पानी में एक दफ़ा चले जाते हैं तो फिर इनको पानी से निकालना मुश्किल हो जाता है। आप लोग देख रहे हैं कि बच्चे कितना खुश हो रहे हैं माशाल्लाह, और इनको बहुत अच्छा लगा था। मतलब यानी कि AYESHA की बर्थडे का ये गिफ्ट था समझो कि ये इनको पूल के अंदर शावर करने को मिला है, पूल में नहाने को मिला है बहुत ज़्यादा। तो इनके AYESHA की अभी एक्चुअली हम लोग AYESHA की बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे, अगस्त में करेंगे इंशाल्लाह। तो आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी क्योंकि वीडियो बनाए बनाऊंगी तो ज़रूर दिखाऊंगी। ये हम लोग यहाँ से डन हो चुके थे, हम लोग घर की तरफ जा रहे थे अब। और मतलब सारा दिन बहुत अच्छा गुजरा था। होपफुली आप लोगों को मेरा ये व्लॉग अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। AYESHA को बर्थडे विश करना नहीं भूलिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप लोगों ने AYESHA को बर्थडे विश किया तो।
सो फ्रेंड्स, आप लोगों ने देखा कि हम लोग आज महविश के घर गए थे, बहुत अच्छा लगा था, बहुत मज़ा आया था सबको, बच्चों ने बहुत इंजॉय किया। महविश ने पूल लगा दिया था, उसमें पानी डाल दिया था बहुत सारा, तो मतलब बच्चों काफ़ी देर तक पूल में नहाते रहे थे। अभी हम थोड़े दिन पहले भी गए थे, बच्चों ने खूब पूल में एंजॉय किया था। एक्चुअली समर है तो समर में बच्चों को बार बार पूल में जाना है और बच्चों को फिर हम लोगों के पास ही कोई मतलब ऐसा भी नहीं है कि बार बार कहीं यहाँ पे अपने जो कम्युनिटी का स्विमिंग पूल होता है वहाँ ले जाएं, क्योंकि उसमें क्लोरीन बहुत ज़्यादा होता है तो हम लोग लेकर नहीं जाते वहाँ पर। तो इसीलिए जो घर में पूल है बस बच्चे उसी में एंजॉय कर लेते हैं, एक दूसरे के साथ खेल लेते हैं, फ़न कर लेते हैं। तो मतलब छोटा सा गेट टुगेदर कर लिया था, फैमिली फ़न था और कुछ नहीं था। और एक्चुअली अभी तो बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे उसकी अगस्त में, तो इंशाल्लाह आप सब लोगों को वो व्लॉग भी दिखाऊंगी। होपफुली आप लोगों को मेरा ये व्लॉग अच्छा लग रहा हो। अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक कीजिएगा, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा, कमेंट्स में बताइएगा कैसा लगा। जो भी करती हूँ प्लीज़ ज़रूर बताया कीजिए, बहुत अच्छा लगता है मुझे आप लोगों के कमेंट्स देख के बहुत खुशी होती है। इंशाल्लाह फिर मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। आज के लिए बस इतना ही, अल्लाह हाफिज़।